एससलाम वालेकुम आज आपके साथ में किम, मोगलाई पराथा की रिशिपि शेयर करने वाले हूं यह पराथा मैंने लेटबर किमा के साथ तयार किया है आप चाहे तो फ्रेश किमा के साथ भी तयार कर सकते हैं करता है तो चलिए स्टार्ट करते है इसने बनाना तो पका हुआ है उलेडी मसाला के साथ में पका चुकी हूं इसने तो अभी में इसके साथ च्वाप्ट omnia डाल पैस और एक अंड कर रहा हुँ तो इसने मैं कुछ मसाले नहीं किमा के साथ अल्री सब कुछ है मसाले तो मैं सिर्फ अंडा और पयास के साथ इसे मिक्स कर रही हूं और यहां पे मैंने मैदा ओल और नमक के साथ मैंने नरम सा डो तयार किया था और दो घंडे के लिए मैंने फ्रीज में रखा था तो अभी मैं डो को एक रोटी बेलूंगी भी और पतला सा एक ब bessा साईज का रोटी बेलना है इसे ए GBा देखे में ने पतला और बारा सा इसके रोटी बना लिया है क्योंकर इसे फोल्ड हम यह ईन्पी बनेगा तो अब ही मैं इसको स्टाफिंग कर रही हूं किमा के साथ तो इसी तरह बीच में स्टाफिंग करें किमा के साथ और अब ही मैं फोल्ड कर रही हूं इसे एक एंवलप की तरह इसे फोल्ड करना है चारो तरफ से बिल्कुल इसी तरह इसको फोल करना है और अभी मैं इसे फ्राइ करूंगी तेल गरम कर लिया है मैंने और तेल में अभी मैं पराठा डाल दिया है और इसे बिल्कुल लो फ्लेम पर फ्राइ करना है दोनों तरफ ब्राउन होने तक लो फ्लेम पर अगर प्राई नहीं करेंगे तो यह अंदर से कच्चर आएगा कि अंदर अंडा है तो अंडा पकने के लिए इस बिल्कुल लो फ्लेम पर पकाना है इसे फ्राई करना है और क्रिस्पी करना है इसलिए बिल्कुल लो फ्लेम पर इसे धीरे धीरे इसे फ्राई कर गला है तो हैए दिखे पढ़ा था बिल्कूल तयार है अभी इसके साथ दो पढ़ा था तयार किया था तो यह realizing कृिस्पी बना है यह अभी में आपको काट के दिखा रहे हूं से यह दिखिए बिल्कुल अंदर से पक चुका है यह रिसीपी बनाना बहुत ही आसान है आपसे जुरू ट्राइए करें अगर यह रिसीपी आपको पसंद है तो प्लीज सब्सक्राइब लाइक और शेयर करें थैंक यू फॉर वाचिंग और अल्ला हफीस